Hello everyone, welcome to GNB HONS CLASSES. आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे पैरासाइट्स ऑफ फाइलम nematodes, उनमें से स्पेसिफिकली हम बात करेंगे Ascaris lumbricoides के बारे में। जैसे कि देखिए जो nematodes होते हैं वो हम पैरासाइट्स की बात कर रहे हैं। पैरासाइट्स का मतलब है कि ऐसा ऑर्गेनिजम्स जो एक होस्ट की ऑर्गेनिजम्स के अंदर रहेगा, यानी कि मुफ्त में रहना है, फ्री लॉजिंग है और उसके साथ साथ फ्री फीडिंग भी है, खाना भी मुफ्त है, ठीक है ना, उसको हम पैरासाइट्स कहते हैं। इस टॉपिक के अंदर हम कवर करेंगे यानी कि Ascaris lumbricoides की हम इंट्रोडक्शन देखेंगे, उनकी मॉर्फोलॉजिकल स्ट्रक्चर यानी कि एक्सटर्नली वो कैसे दिखने को लेते हैं उसके बारे में बात करेंगे, वो कैसे डिजीज पैदा कर रहा है यानी कि life cycle के बारे में बात करेंगे, कहाँ कहाँ होता है, कितना परसेंटेज लोगों को इन्फेक्ट करता है, epidemiology, pathogenicity, diagnosis, treatment, prophylaxis के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले देखिए कि इंट्रोडक्शंस। Nematodes जो होते हैं वो डिजीज कॉज करते हैं ह्यूमन के अंदर, they are live inside the body. Introductions के अंदर देखिए nematodes जो होते हैं वो डिजीज पैदा करते हैं ह्यूमन के अंदर and they live inside the body. इसका मतलब है कि ये एंडो पैरासाइट्स होते हैं। तो free feeding and free lodging रहेगा। इट कॉजेस स्पेसिफिकली जितने भी पैरासाइट्स होते हैं ये एकदम हायर कंडीशंस में होस्ट की डेथ करवाते हैं। अदरवाइज वो क्या करेंगे, इलनेस पैदा करेंगे, लेथार्जिक फील होगा, मतलब लेजी फील होगा जिसको हम डॉलनेस कहते हैं, तो कभी-कभी डेथ भी करवा सकते हैं। पैरासाइट से होने वाले डिजीज यानी कि नेमाटोड से होने वाले डिजीज को हम नेमाटोडियासिस कहते हैं। बहुत सारे नेमाटोड स्पेसीज ऐसे होते हैं जो कि डिजीज पैदा करते हैं, उनमें से हम डिस्कस करेंगे round worm, hook worm, pin worm and whip worm के बारे में। आज की इस वीडियो के अंदर हम सिर्फ round worm के बारे में बात करेंगे। round worm जिसकी बायोलॉजिकल नेम होता है, जूलॉजिकल नेम Ascaris lumbricoides। तो देखिए Ascaris lumbricoides ऐसा nematodes होते हैं जो कि कहाँ पे पाए जाते हैं, ये लार्ज इंटेस्टाइन्स के अंदर होगा। मोस्ट कॉमनली बच्चों के अंदर पाए जाते हैं और स्पेसिफिकली वो फैसेस के थ्रू यानी कि मॉल के थ्रू बाहर आ जाता है। Ascaris को हम round worm क्यों कहते हैं, उनकी जो बॉडी होता है, जैसे उनका लार्जर व्यू सोचिए, जैसे आपकी अर्थवर्म होता है ना, इसी तरीके से, मतलब कि लार्जर व्यू, ये तो एकदम छोटा सा स्ट्रक्चर होता है, इसे सिलिंड्रिकल बॉडी होता है। ऐसे यदि आप बॉडी को कट करोगे आपको राउंड सा नजर आएगा, ठीक है ना, क्रॉस सेक्शनल व्यू उनका राउंड नजर आएगा, इसलिए हम उसको round worm कहते हैं, ठीक है। उनकी morphology की बात करेंगे यानी कि एक्सटर्नली वो कैसे दिखने के लिए होता है। तो शेप जैसे बात करेंगे सिलिंड्रिकल होते हैं, कट करेंगे तो आपको राउंड सा नजर आएगा। उनकी कलर जो होता है पिंकिश कलर होता है जब तक वो इंटेस्टाइन्स के अंदर रहेंगे, और एक बार इंटेस्टाइन से फेसेस के मॉल के थ्रू बाहर आ जाएंगे जब सॉइल के अंदर, तो उनका कलर ब्राउन हो जाता है। और उनकी जो माउथ वाला हिस्सा होता है यहाँ पर आपको थ्री लिप्स ऐसे दिखने को मिलेगा, और उनके अंदर आपको अनस है, है ना, अनस है, अनस सेपरेट डिफरेंट दिखने को मिलेगा, गोनोपोर पाया जाता है और लैटरल लाइन इस तरीके से पाया जाता है, ऐसे देखने को मिलेगा। उनकी केस में आपको सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म देखने को मिलता है। सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म का मतलब है कि दिख कर आप पता लगा सकते हो कि ये मेल है और ये फीमेल है, ठीक है ना। यहाँ से क्वेश्चन बनता है। मेल जो होता है साइड में, साइज में यदि हाँ, लेंथ की बात करेंगे छोटा होता है as compare to female. Female की लेंथ जो होता है लंबा। मेल की जो टेल होता है वो कॉइलिंग होता है, फीमेल की जो टेल होता है इस तरीके से पॉइंटेड होता है, ठीक है।
अच्छा, तो साइज आप जैसे देख सकते हो इस तरीके से। life cycle की बात करेंगे, थोड़ा life cycle मैं समझा देती हूँ। स्पेसिफिकली क्या होता है, कोई भी कंटामिनेटेड फूड हो गया, कंटामिनेटेड का मतलब है कि ऐसा फूड जिसके अंदर Ascaris lumbricoides की एग प्रेजेंट है, ठीक है ना। इस फूड को हम क्या कहेंगे, कंटामिनेटेड फूड कहेंगे। आप मान लीजिए कोई स्ट्रीट फूड लिया है कि ऐसे कोई अनहाइजीनिक फूड लिया है, ऐसा फ्रूट्स या वेजिटेबल आपने रॉ कंज्यूम किया लेकिन उसको वॉश नहीं किया है, इस तरीके से ये आपकी स्टोमक के अंदर आ जाएगा। उनकी जो एग होता है, उनकी एग के चारों तरफ एक सिस्ट होता है, यानी कि कवरिंग होता है, हार्ड प्रोटेक्टिव कवरिंग। जब ये हमारे स्टोमक के अंदर आएगा, स्टोमक की जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड्स होता है उनकी जो सिस्ट को रप्चर कर देगा, उनमें डिजल्व हो जाएगा। तो अभी क्या होगा, इंटेस्टाइन के अंदर उनकी एग आ गया, तो ये क्या करेगा, ये एग डेवलप होगा। डेवलप होने के बाद क्या होगा, इंटेस्टाइन वॉल को छेद करके वो एंट्री करेगा हमारे ब्लड सर्कुलेशंस में। हमारे नॉर्मली क्या होता है, खाना डाइजेस्ट होने के बाद जो ऑब्जर्व होता है ब्लड को, ब्लड से लीवर को चला जाएगा, मतलब कि लीवर में डिटॉक्सिफिकेशन होने के लिए खाना जाता है, लेकिन ऑब्जर्व फूड, डाइजेस्टेड फूड। तो लीवर से फिर वही चीज़ हार्ट को जाता है, फिर हार्ट से लंग्स को जाएगा ऑक्सीजन लाना के, लाने के लिए, फिर ऑक्सीजन से वापस हार्ट को चीज़ें आता है, फिर बॉडी के चारों तरफ बॉडी को सर्कुलेट होता है। तो स्पेसिफिकली ये क्या करेगा, इसी प्रोसेस में, मतलब वही पाथवे में चला जाएगा, कहाँ, लंग्स को। समझ में आए ना, खाना डाइजेस्ट हुआ, डाइजेस्ट होने के बाद ऑब्जर्व होकर लीवर को गया, लीवर से हार्ट, हार्ट से लंग्स, लंग्स से वापस आता है, हाँ हार्ट को, फिर हार्ट से पूरा बॉडी पार्ट को सर्कुलेट होता है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, ये लंग्स को चला जाएगा। जब लंग्स को जाता है, उनकी second and third larval stage, यानी कि डेवलपमेंट की स्टेजेस होता है, कौन सी स्टेज में क्या क्या चीज़ें डेवलप होगा, second and third larval stage lungs में ही कंप्लीट होता है। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कहाँ पे होगा, ठीक है, सेकेंड थर्ड याद रखिए। लंग्स की यदि आप बात करोगे, लंग्स जो होता है ऐसे रहा है, ये ट्रैकिया है, ये आपके लंग्स है, ट्रैकिया ब्रोंकाई, इस तरीके से। ये क्या करेगा, वापस जो रिवर्स डायरेक्शंस में चलेगा। हमारे जो digestive system and respiratory system जो होता है, यहाँ पे कनेक्शंस रहता है, एक, एक ऐसा पॉइंट रहता है जहाँ पर फूड एंड विंड्स ये ऐसे ट्रैकिया होते हुए एक दिन और एक बार हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम यानी कि ओइसोफेगस होते हुए स्टोमक को आ जाएगा। आने के बाद स्टोमक में क्या होता है, फिर ये उनकी जो एडल्ट फॉर्म को कन्वर्ट हो जाएगा। एडल्ट फॉर्म में आपको मेल एंड फीमेल यहाँ पर आपको नजर आएंगे। तो मेल एंड फीमेल जो होता है ये इंटेस्टाइन्स के अंदर फिर क्या करेंगे, रिप्रोडक्शन स्टार्ट करेंगे। फिर यहाँ पे क्या होगा, एग बनेगा, ठीक है। वही एम्ब्रियोनेटेड एग जो होता है, कुछ एग दोबारा वही साइकिल को कंटिन्यू करेंगे, यानी कि इंटेस्टाइन्स होते हुए फिर लंग्स होते हुए चले जाएंगे, और कुछ होते हैं फेसिस के थ्रू यानी कि मल के थ्रू बाहर आ जाएंगे, स्टूल के थ्रू बाहर आ जाएंगे। जो बाहर आ जाते हैं वही एग जो होगा उसके चारों तरफ सिस्ट बनता है, और इसके अंदर फास्ट उनकी जो मोल्टिंग स्टेज है यानी कि स्टेज है यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। देखिए, सो जैसे कि यहाँ पे देखिए it was infected by the man, मतलब कैसे इन्फेक्टेड होगा, कोई कंटामिनेटेड फूड और एम्ब्रियोनेटेड एग को यदि कंज्यूम किया ह्यूमन ने, ठीक है ना, तो वही एग चला जाएगा। This egg hatches in the intestine, ये इंटेस्टाइन के अंदर हैचेस करेगा, लार्वा पेनिट्रेट करेगा इंटेस्टाइन का वॉल को and circulatory portal circulatory system देके लंग्स को चला जाएगा। लंग्स में ये मोल्ट होता है टू टाइम्स, यानी कि सेकेंड एंड थर्ड मोल्ट वहीं पे होगा। Here worm become sexually mature हो जाएंगे, mating occur inside the intestine and add begins to egg reproduction. उसके बाद क्या होगा, एग की जो फर्स्ट क्लीवेज होता है यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा rapidly, then it moults transport out from the body through the faeces. तो मोल्टिंग होने के बाद वो मॉल के थ्रू बाहर आ जाएंगे। तो सेकेंड लार्वा स्टेज जो होता है वो इन्फेक्टिव लार्वल स्टेज होता है, जो कि सॉइल के अंदर आपको देखने को मिलेगा। आ, फिर अगेन दोबारा क्या होगा, वही जो होता है मल जो होता है वो तो डिग्रेड हो जाएगा, बायोलॉजिकल सब्सटेंस उसको डिग्रेड करेंगे, लेकिन इस जो एम्ब्रियोनेटेड एग होता है वो चारों तरफ उनकी सिस्ट होता है, वो डिग्रेड नहीं होगा, लगभग दस साल ऐसे ही जिंदा रह सकता है वो, ठीक है। फिर उसके बाद बात करेंगे, फिर वही चीज़ों को यदि मान लीजिए तेजी हवा, हवा बह रहा है, उसके दौरान कोई स्ट्रिक्ट फूड है वहाँ पर चला गया, ठीक है ना, या कंटामिनेटेड वाटर के थ्रू चला गया, तो इस वाटर को ह्यूमन कंज्यूम करेगा, फिर भी इन्फेक्शन होने की चांसेस रहता है। prevalence की बात करेंगे कि कितने प्रोपोर्शंस के लोग जो होते हैं Ascaris lumbricoides से इन्फेक्ट हो रही हैं, इसकी बात करेंगे। स्पेसिफिकली 25 परसेंटेज ऑफ the world population, यानी कि लगभग कितने होता है 800 मिलियन पीपल जो होते हैं इन्फेक्ट होते हैं पर ईयर वर्ल्ड वाइड की हम बात करेंगे, उसको हम बोलते हैं prevalence, ठीक है। अच्छा, उसके बाद देखेंगे कि epidemiology यानी कि उनकी जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशंस की हम जब बात करेंगे, जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन मतलब कहाँ कौन सी एरिया के अंदर आपको Ascaris lumbricoides ज़्यादा देखने को मिलेगा। ये एक्चुअली वर्ल्ड वाइड तो डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं, लेकिन ज़्यादा पाए जाते हैं African country, Indian country, Central America, Indonesia, उसमें आपको ये ज़्यादा देखने को मिलता है। तो फिर बात करेंगे नेक्स्ट pathogenicity, यानी कि pathogenicity का मतलब है कि which disease is caused and its symptoms, मतलब कि कितनी ये डेंजरियस है और हार्मफुल है, उसके बारे में हम बात करेंगे। जब ये उनकी स्टेज वन होता है, यानी कि जब ये एंट्री करेगा कंटामिनेटेड फूड के थ्रू बॉडी के अंदर एंट्री करता है, उसको हम स्टेज वन कहते हैं। स्टेज वन में कोई भी सिम्टम शो नहीं करेगा, है ना। अच्छा, जब ये एंट्री स्टेज वन में एंट्री करेगा, करने के बाद ब्लड सर्कुलेशन के थ्रू लीवर को जाएगा, लीवर से लंग्स को चला जाएगा, लंग्स को जाने के बाद उसको हम स्टेज टू बोलते हैं। वहाँ पे फीवर होता है, निमोनिया होता है, कॉफिंग होगा, लंग्स रिलेटेड प्रॉब्लम रहता है। फिर स्टेज थ्री क्या होता है, वापस जब ये लंग्स से और एक बार इंटेस्टाइन्स के अंदर एंट्री करता है, उसको हम स्टेज थ्री कहते हैं। वो थोड़ा डेंजरियस होता है, वहाँ पर एब्डोमिनल पेन होगा, कभी-कभी एब्डोमिनल ब्लॉकेज भी होता है, क्योंकि स्मॉल इंटेस्टाइन जो होता है इस तरीके से कॉइलिंग पार्ट होता है, एकदम ये एकदम उनकी जो पाथवे है ना उसको ब्लॉक कर देगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे उनके diagnosis. Diagnosis मतलब हमको कैसे पता लगेगा कि यहाँ से हुआ है डिजीज, ठीक है। तो ब्लड टेस्ट के दौरान हम पता लगा सकते हैं, स्टूल यानी कि फेसेस को चीज़ें करके हम पता लगा सकते हैं कि एग है या नहीं है।
Diagnosis यानी कि हम कैसे पता लगा सकते हैं कि द पर्सन जो होता है वो इन्फेक्टेड हुआ है एस्करिस से या नहीं है। तो सबसे पहले कि स्टूल माइक्रोस्कोपी करेंगे, यानी कि स्टूल टेस्ट करवाएंगे, यदि वहाँ उसके अंदर एस्करिस की एग हमको मिलेगा वहाँ से हम कंफर्म हो जाएंगे। दूसरा चीज़ होता है कि ब्लड टेस्ट करेंगे। ब्लड टेस्ट में यदि इओसिनोफिल की लेवल ज़्यादा रहेगा, क्योंकि इओसिनोफिल जो होता है वो nematodes की इन्फेक्शन में उनकी नंबर काउंट ज़्यादा हो जाता है, उनकी काउंट यदि ज़्यादा होगा तो हम समझ लेंगे कि nematodes से इन्फेक्टेड हुआ है, तो हम, हम क्या करेंगे, एंटी हेलमिन्थिस ड्रग्स देंगे। उसके बाद हम treatment की बात करेंगे। Treatment जो होता है स्पेसिफिकली diagnosis होने के बाद treatment एंटी हेलमिन्थिस ड्रग लगाएंगे। तो एंटी हेलमिन्थिस ड्रग्स जो होते हैं अल्बेंडाजोल होता है, मेबेंडाजोल होता है, ठीक है ना, उसको कंज्यूम करेंगे। उसके बाद देख रहे हैं prophylaxis यानी कि प्रिवेंशन की बात करेंगे। प्रिवेंशन जो होता है बेटर देन क्योर, यानी कि डिजीज होगा, सफरिंग होंगे, उसके बाद हम मेडिसिन लेंगे, उससे बेटर है कि डिजीज़ कैसे ना हो, तो इसलिए हम सजाग रहेंगे, तो उसको हम बोलते हैं प्रिवेंशन। तो prevention is always better than cure. और फॉर प्रिवेंशन हम क्या करेंगे, सैनिटेशन यानी कि साफ सफाई मेंटेन करना जरूरी है, शुड बी मेंटेन सैनिटेशन, मतलब कि खुद की नाखून वगैरह वो कट करना ज़रूरी है, ठीक है ना। बिफोर ईटिंग हमको हैंड वॉश करना ज़रूरी है। कोई भी रॉ वेजिटेबल्स मान लीजिए हम, हम खा रही हैं तो उसको वॉश करके खाना चाहिए, रॉ वेजिटेबल्स हो गया, फ्रूट्स हो गया, ठीक है। तो पॉल्यूशन, पॉल्यूटेड सॉइल यानी कि जो हर एक इंसान जो होता है ना, टॉयलेट यूज़ करना भी ज़रूरी है, ठीक है। क्यों? क्योंकि खोला में मल त्याग करेंगे तो वही मान लीजिए एक बंदा इन्फेक्टेड है, वो दूसरे बंदा को चीज़ें फैलेगा, तो इसलिए ह्यूमन फेसेस जो है सॉइल से रहेगा, उसमें हम ध्यान। आई होप आज को आपको आज की वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, आपकी दोस्त के साथ भी शेयर कीजिए। Thank.